कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइज यूरोपियन T10 match का मुकाबला खेला जाएगा DST vs PIC के बीच में, ठीक है। मुकाबला ये आप लोगों को 14 मार्च मतलब कि आज ही के दिन जब आमिर खान का बर्थडे है, साढ़े पाँच बजे शाम को आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार ये मैच देखने को मिल जाएगा, ठीक। कहाँ खेला जाएगा, कौन से खिलाड़ी हम लोगों को अपने टीम में ट्राई करने हैं, कौन से खिलाड़ी आप लोगों को ग्रैंड लीग जितवा सकते हैं, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। So without wasting your time video को स्टार्ट करते हैं। देखो एक छोटा सा काम करना है, आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट होती है वो आप लोगों को telegram चैनल पे दी जाती है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। और किसी रीज़न से लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 search करके आप लोग telegram पे आ सकते हो। आना तो 4 नवंबर का पिंड मैसेज होगा, ज़रूर चेक कर लेना। बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड कराई जाती है, क्योंकि मेरे नाम से काफ़ी ज़्यादा लोगों ने फेक चैनल बनाए हुए हैं जहां पे मुझसे ज़्यादा वो सब्सक्राइबर लेकर बैठे हैं। तो उम्मीद है आप लोग देख समझ के सही जगह पे ही आओगे। चलिए वीडियो को फाइनली स्टार्ट कर लेते हैं। दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं तो दोनों टीम गजब की फॉर्म में है। दोनों टीम ने पाँच पाँच मैच खेल के चार चार मैच को वोन किया है, ठीक है। वेन्यू की बात करते हैं, कांट्रमा ओवल कांट्रमा का ग्राउंड रहने वाला है जो कि स्पेन में है। बैटिंग फ्रेंडली विकेट वैसे बताई जा रही है और बैटिंग फ्रेंडली आप विकेट बिल्कुल मान के चल सकते हो। गुड फॉर पेसर्स, बारिश के बिल्कुल भी आसार नहीं है। अब यहाँ पे पिछले पाँच टी ट्वेंटी I के मैच में, सॉरी टी टेन के मैच में 107 औसतन स्कोर बन रहा है। 60 बॉलों का क्रिकेट है और अगर 107, 120, 120 तो मैं मान के चलूंगा ही, फिर भी आप लोग मान सकते हो कि बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहने वाली है, ठीक है। 9 टोटल विकेट गिरे हैं पिछले 5 मैचों में, जहां पे 7 विकेट पेसर्स को, मात्र 2 विकेट स्पिनर्स को मिला है। तो पेसर्स को आप लोगों को लेके चलना है, टॉप ऑर्डर के बैट्समैन ऑलराउंडर, इन्हीं को आपको अपने टीम में ट्राई करना है। हेड टू हेड में खैर एक ही मैच खेले गए हैं दोनों टीमों में पिछले 5 साल में, और वो डीएसटी की टीम ने मैच को वोन किया था, पीआईसी टीम का खाता नहीं खुल पाया था। तो ये चीज़ आपको समझ लेना है। समरी में आपको क्या करना है, दोनों टीमों के हिसाब से एक बैलेंसिंग कॉम्बिनेशन ट्राई करना है, because दोनों भारी ही रहने वाली है टीम। बैट्समैन को सपोर्ट करना है और प्लस जो कि तेज़ गति के गेंदबाज हैं आप लोगों को उनको सपोर्ट करना है। तो इसी के बेस पे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन। पिछले मैच की लाइनअप देख लेना, ये लाइनअप थी पिछले मैचों में। तो विकेट कीपर में मोहम्मद एहसान को उठा लीजिए, टीम में ज़्यादा यहाँ पे कोई मतलब बात करने का कोई मतलब ही नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अभी ECS Spain T10 चल रहा था ना, बहुत इन्होंने रन किया था, इंपॉर्टेंट है, मस्ट पिक वाले खिलाड़ी है, मस्ट से भी मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। पिछले 2 मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है और देखोगे तो वैसे तो चारों मैच में ड्रीम टीम में है, लेकिन परफॉर्मेंस की बात की जाए तो पिछले 2 मैचों में इन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया है। उससे पहले तो देखोगे उतना परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे, ठीक है। फिर भी कहीं ना कहीं से पॉइंट देने की क्षमता ज़रूर रखते हैं आप लोगों को। क्यों उत्तम अंजाई को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, या फिर मैं बताऊंगा, अभी मैं बताऊंगा कहाँ ट्राई कर सकते हो। आई हुसैन बैटिंग सेक्शन से एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, 3 मैच खेल के 89 औसतन इनका पॉइंट है, 100% का इनका रेशियो चल रहा है ड्रीम टीम में शामिल होने का। पहले मैच में शतक लगा के आ रहे हैं, टी टेन में शतक लगाना वैसे ही खुद में बहुत बड़ी बात होती है, तो इंपॉर्टेंट है।
बी खान की बात करते हैं, बशीर खान चार मैच में औसतन साठ पॉइंट, हर चार में से तीन मैच में ड्रीम टीम में शामिल होते हैं। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आप अपनी टीम में ज़रूर इनको लेके चलिए। पिछले तीन मैच गजब के गए हैं और एक मैच से देखोगे बॉलिंग से भी तीन या चार विकेट इन्होंने निकाला था, तीन विकेट इन्होंने निकाला है बॉलिंग से। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, एक प्रॉपर ऑलराउंडर। तो सिकंदर अली की बात की जाए तो चार मैच खेल के चौवालीस औसतन पॉइंट दिए हैं, हर चार में से दो मैच में ये ड्रीम टीम में शामिल होते हैं। चाहो तो ले भी सकते हो, चाहो तो छोड़ भी सकते हो। पहले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस था। बैटिंग क्रम की अगर बात की जाए एस अली की तो वन डाउन ये खेलने वाले हैं, तो इस वजह से कहूँगा कि लेके ही चलिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, बैटिंग फ्रेंडली विकेट है तो इंपॉर्टेंट है। आर सिगवाल की बात करते हैं जिन्होंने चार मैच में औसतन पचास पॉइंट दिया है, ठीक है। हर चार में से एक ही मैच में वैसे ये ड्रीम टीम में शामिल हो पाते हैं। तो एक मैच यहाँ पे देखोगे जहाँ पे इन्होंने खतरनाक परफॉर्मेंस कर दिया था, यहाँ पे पचासी रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली थी। और अगर आर सिगवाल की बैटिंग क्रम की बात की जाए तो ये भी भैया खेलेंगे वन डाउन पे, तो इंपॉर्टेंट कहूँगा इनको मैं क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, ठीक है। डी कोयल कैली की बात करते हैं, दो मैच खेले हैं औसतन 111 पॉइंट, लेकिन पिछले दो मैच इन्होंने खेला नहीं है तो इस वजह से फिलहाल मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। अदरवाइज खेलेंगे तो 100 परसेंट मैं अपने टीम में लेके चलने वाला हूँ इनको। ऑलराउंडर सेक्शन से बा तो बाबर मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं क्योंकि ये करेंगे ओपन प्लस आप लोगों को दो ओवर की बॉलिंग देने वाले हैं, ठीक है। हालिया फॉर्म देखिएगा, हर मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। जे जादरान की बात की जाए तो चार मैच में औसतन सड़सठ पॉइंट, ये भी मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं अपनी टीम के तरफ से। अगर इनकी बैटिंग क्रम की बात की जाए जादरान की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनका बैटिंग क्रम, बैटिंग क्रम तो खैर इनका नीचे दिखाया जा रहा है, लेकिन ये कभी भी प्रमोट हो सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट में मैं इनको मानूंगा। एस भरत की बात करते हैं, और इन्होंने भी बहुत अच्छा पॉइंट वैसे दिया है, हर चार में से तीन मैच में ड्रीम टीम में शामिल होते हैं, एक से दो विकेट ही आप लोगों को कंटिन्यूसली निकालते हैं अगर पिछला मैच छोड़ दिया जाए तो, तो इंपॉर्टेंट है, आप अपनी टीम में लेके चलिए। एम शहनवारी की बात करते हैं, एक ही मैच खेले जहां पे इन्होंने धागा खोल दिया था, सामने वाली टीम को ही खोल दिया था, तीन विकेट उन्होंने गजब के निकाले थे, पचहत्तर पॉइंट बॉलिंग से प्लस एलबीडब्ल्यू बोल्ड वगैरह की इन्होंने पॉइंट दिए थे, तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि तीन विकेट लेके आ रहे हैं पिछले मैच में। शनवारी इंपॉर्टेंट है, दो बार आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से बात की जाए तो एच अली को मैं अपने टीम में लेके चलना चाहूँगा, चार मैच में औसतन छियालीस पॉइंट इन्होंने दिया है, एक विकेट कम से कम आप इनसे एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। एस जादरान की बात करते हैं, आप इनसे भी एक से दो विकेट एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, वैसे ज़्यादातर ये एक ही विकेट निकालते हैं। पिछले मैच में इन्होंने बैटिंग से बहुत अच्छी हिटिंग की थी, मैं मैच देख रहा था तो इनको भी लेके चलूंगा। बाकी ए एम लतीफ़ की अगर बात की जाए ना तो ग्रैंड लीग में आप चाहो तो इनको ट्राई करके चल सकते हो, क्योंकि पिछले मैच में इन्होंने तीन विकेट निकाला है, उससे पहले टोटली यहाँ पे ये फ्लॉप थे, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में लेके चल सकते हो, अगर अगेन तीन विकेट वगैरह काम कर देते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अब देखो एक और काम करना ना कि ये जो विकेट कीपर हैं इनका नाम है क्यू उतमानजी, ठीक है। आप एक टीम में तो इनको कैप्टन बना के देख लेना ग्रैंड लीग में, बिकॉज ये ओपन आ रहे हैं और बैटिंग के लिए अच्छी विकेट है, तो साठ सत्तर कभी भी कर सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है भाई।
कैप्टनसी बाबर को मैं दूंगा, वाइस कैप्टनसी मैं एहसान को दूंगा। विकल्प की बात की जाए तो जादरान का विकल्प है, आप इनके साथ जा सकते हो। एस जादरान पिछले मैच में बैटिंग भी किए थे, दो ओवर की प्रॉपर बॉलिंग करने वाले हैं, तो आप इनके साथ भी जा सकते हो। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मेरी नोटिस कर लेना, मैं हमेशा कहता हूँ ये सब टी टेन के मैच काफ़ी रिस्की होते हैं, ठीक है भाई। तो इन्वेस्ट प्लीज़ लेस करना। Babar captain, vice captain Ehsan है और कुछ खिलाड़ी हैं जिनको कि मैं आफ्टर टॉस अपने टीम में जगह देने का ट्राई करूंगा, जिसमें से सबसे पहले ना, आ, नाम निकल के आता है डी को डोयल डी डोयल कैले का। उसके बाद यहाँ पे ग्रैंड लीग में ट्राई लतीफ़ को ज़रूर करना और ग्रैंड लीग में ही आप लोगों को यहाँ से विकेट कीपर जो है क्यू उतामानजी, इनको भी ट्राई करके चलना है। बाकी जो भी मेरी फाइनल टीम होगी स्मॉल लीग की, मैं आपको telegram पे बताऊंगा। मेरे भाई प्लीज़ कम किया करो इन्वेस्ट, ये सब जो टी टेन के मैच होते हैं आप लोगों के डिमांड पे मैं वीडियो बनाता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग दिल खोल के इन्वेस्ट कर दो, ऐसा बिल्कुल मत किया करो। Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। चार नवंबर का आना तो पिंड में से चेक कर लेना। बाकी मिलते हैं अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।